हेलो बच्चों, welcome to Rezang La Education। मेरा नाम है भारती और मैं हूं आपकी ज़ूलॉजी एजुकेटर। बच्चों आज की क्लास में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं आर्टिफिशियल सिलेक्शन, नेचुरल सिलेक्शन, और हम लोग एक थ्योरी भी करेंगे, एडाप्टिव रेडिएशन करने वाले हैं, ठीक है। तो आर्टिफिशियल सिलेक्शन और नेचुरल सिलेक्शन हम दोनों ही करने वाले हैं, और ये भी दोनों क्या है, एक प्रूफ है। हम लोग क्या कर रहे थे, प्रूफ दे रहे थे। अभी अदालत को हमने बहुत सारे प्रूफ दिए, ये भी एक प्रूफ है, ये भी क्या है, एक एविडेंस है। किसका, evolution का एविडेंस है, ठीक है। अब सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं यार आर्टिफिशियल सिलेक्शन की। जब हम लोग आर्टिफिशियल सिलेक्शन के बारे में बात करते हैं तो मतलब क्या है, हम मान लो है ना कि हमें एक पर्टिकुलर ट्रेट वाला ऑर्गेनिज्म बनाना है, हमें हमें चाहिए कि ये जो बफेलो है, ये जो काउ है, ये बहुत ज़्यादा मिल्क यील्ड करे, है ना, मिल्क बनाए, बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन ऑफ मिल्क दे। तो हमें क्या चाहिए होगा कि हम लोग ये जो हमारी डिजायर्ड ट्रेट है, ये जो हमारी सिलेक्टिव ट्रेट है, वो हम लोग क्या करें, उस ट्रेट को लेके क्या करें, हम नए ऑर्गेनिज्म यील्ड करें, नए ऑर्गेनिजम्स बनाएं, ठीक है। तो जब हम लोग आर्टिफिशियल सिलेक्शन की बात करते हैं तो it is the selective, selective, ठीक है, it is the selective breeding of plants and animals for desired traits, ठीक है। ये क्या है बच्चों, this is selective breeding of plants and animals for desired traits, ठीक है, फॉर डिजायर्ड ट्रेट्स, है ना। हमें कुछ ट्रेट्स चाहिए, उसके लिए हमने क्या करा, सिलेक्टिवली हमने कुछ ऑर्गेनिजम्स को क्या कराया, ब्रीड कराया, ठीक है, क्लियर है। अब यार जो ये डिजायर्ड ट्रेट्स थी, है ना, ये जो डिजायर्ड ट्रेट्स थी, ये हमें कैसे मिल रही थी, हमें कैसे हम लोग एक ऑर्गेनिज्म में हमें मतलब मान लो पर्टिकुलर एक ऑर्गेनिज्म चाहिए, जैसे हमने बात करी काउ की, है ना, काउ को, काउ के अंदर हमें क्या चाहिए, हमें बहुत सारा दूध चाहिए, है ना, हमें मिल्क यील्डिंग काउ चाहिए, बहुत लार्ज अमाउंट में मिल्क यील्ड करके दे, नॉर्मल से ज़्यादा दे। तो हमने हमारी ख्वाहिश बस इतनी सी थी, है ना। तो अब ये हमें डिजायर्ड ट्रेट्स कैसे मिलेंगे, ये डिजायर्ड ट्रेट्स मिलते हैं by using different breeding methods, ठीक है। ये डिजायर्ड ट्रेट्स हमें कैसे मिलेंगे, by using different ब्रीडिंग मेथड्स, ठीक है। डिफरेंट ब्रीडिंग मेथड्स को यूज करके हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगी डिजायर्ड ट्रेट। और जब हम लोग जबरदस्ती हम लोग ये डिजायर्ड ट्रेट्स मिल बना रहे हैं, हमें वो चाहिए, तो हम लोग क्या चाहेंगे, हम लोग चाहेंगे यार कि ये क्या हो जाए, अपने आप को अडाप्ट कर ले और आगे सर्वाइव होता जाए। तो ये हमने क्या करा है, हमने आर्टिफिशियली ये चीज़ सिलेक्ट करी है कि मुझे ये वाला ट्रेट इसमें चाहिए, तो मैं क्या कोशिश कर रही हूँ, मैं उसको सिलेक्ट करने की कोशिश कर रही हूँ आर्टिफिशियली, मेरी चॉइस के थ्रू मैं उसको क्या कर रही हूँ यार, सिलेक्ट करने की कोशिश कर रही हूँ। अब यार ये जो आपका नाच, ये जो आपका आ, क्या कहते हैं, एग्जाम्पल्स की हम लोग बात कर लेते हैं, एग्जाम्पल्स वर्ड ही भूल गई थी। अगर हम लोग एग्जाम्पल्स की बात करते हैं, ठीक है, तो अभी मैंने क्या बोला, पहला एग्जाम्पल क्या होगा यार, पहला एग्जाम्पल होगा आपका बफेलो काउ क्या करे, good quality and good quantity of milk produce करे, ठीक है। काउज एंड बफेलो के अंदर हमें क्या ट्रेट वाली काउ और बफेलो चाहिए, जो good quantity and good quality of milk क्या करे, प्रोड्यूस करे, ठीक है, ठीक है। इसके अलावा हम लोग को क्या चाहिए, अगर हम लोग ये बात होगी चलो एग्रीकल्चर की है ना, एग्रीकल्चर में हमें हमें क्या चाहिए, एग्रीकल्चर से हमें ऐसी काउस चाहिए जो इतना मिल्क और इतनी अच्छी क्वालिटी का मिल्क क्या कर रही हो, प्रोड्यूस कर रही हो। दूसरी चीज़ हमें क्या चाहिए बच्चों, दूसरी चीज़ हमें चाहिए हॉर्टिकल्चर से। हॉर्टिकल्चर क्या है, हमें एक ऐसा प्लांट, हमें ऐसे प्लांट्स चाहिए, ऐसी न्यूट्रिशनल वैल्यू चाहिए अपने प्लांट्स में, क्या मिले जिसके वजह से हमें क्या मिल पाए, हमें एक बहुत अच्छा प्लांट मिल पाए जिससे हमें क्या मिले, न्यूट्रिशन मिल पाए, है ना। अब हमें न्यूट्रिशन मिल जाएगा, इसके अलावा हमें क्या मिल जाता है, गुड यील्ड, है ना, उसमें भी हमें ज़्यादा अमाउंट चाहिए, ज़्यादा अमाउंट के पीछे सब भाग रहे हैं ना, सब में लालच है। तो हमें क्या चाहिए, गुड गुड यील्ड चाहिए, हमें ज़्यादा अमाउंट चाहिए, हमें न्यूट्रिशनल वैल्यू चाहिए, ठीक है, हमें क्या चाहिए, न्यूट्रिशनल वैल्यू चाहिए। और सबसे मेन चीज़ जो हमें आजकल डिज़ायरेबल है, अगर हम लोग डिज़ायर्ड कैरेक्टर ट्रेट की बात करें तो हमें प्लांट्स में चाहिए डिजीज रेजिस्टेंस जीन, है ना, डिजीज रेजिस्टेंस जीन हमें चाहिए होता है ताकि उस प्लांट को कोई दूसरी जीन आके खराब ना कर पाए। तो एक और एग्जाम्पल, हमें क्या चाहिए प्लांट्स के अंदर, हमें क्या चाहिए, न्यूट्रिशनल वैल्यू भी चाहिए, ठीक है, हाई यील्ड भी चाहिए, ठीक है। और हमें क्या चाहिए यार, और हमें चाहिए आपका मान लो, अ, डिजीज रेजिस्टेंस भी होनी चाहिए, है ना, कि यार कोई और माइक्रो ऑर्गेनिज्म आके इस प्लांट को खराब ना कर दे, ये भी इसके अंदर क्वालिटी होनी चाहिए। कितने ज्यादा क्राइटेरिया है, है ना, कितने ज्यादा आपने ऐसे पॉइंट्स बना रखे, ये भी पास होना चाहिए, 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 ठीक है, क्लियर है। अब सिक्योरिटी पर्पसेस से देखें यार, तो हम लोग ऐसे डॉग्स, ऐसे डॉग्स बनाना चाहते हैं, ऐसे एनिमल्स बनाना चाहते हैं जो क्या कर सके, आपको सिक्योर रख सके, है ना। कुछ देखो, कुछ डॉग्स की ब्रीड अगर आप देखोगे यार, तो कुछ क्या होते हैं, कुछ बहुत लेजी होते हैं, कुछ बहुत ज़्यादा हाइपर एक्टिव होते हैं कि देखेंगे और काट लेंगे, है ना। तो यार ये क्या है, ब्रीड्स है, अलग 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 क्या हुआ है, प्रोड्यूस कराए गए हैं डॉग, बहुत सारे अलग अलग ब्रीड्स बनाई गई हैं, जिसके वजह से हमें उनसे क्या अलग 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 चीज़ें, अलग अलग हमें क्या मिलनी है, कैरेक्टरिस्टिक या ट्रेट्स हमें मिलती हैं। अब आप फॉर एग्जाम्पल देख लो यार, हमारी गोभी थी, है ना, एक गोभी थी, अब उस गोभी के जैसी ब्रोकली बना दी, कैबेज बना दी, ठीक है, हम कॉलीफ्लावर बन गया, रेड कैबेज बन गई। तो ये जो अलग अलग, ये जो ब्रोकली बनी, रेड, अ, कैबेज बना, ये सब क्यों बनाया? ये इसलिए बनाया गया ना, इसमें ये अलग से क्यों मिलता है, क्योंकि इसमें न्यूट्रिशनल वैल्यू मिलेगी। न्यूट्रिशनल वैल्यू के बिना तो काम नहीं चलेगा ना यार। न्यूट्रिशनल वैल्यू हमें क्या मिल रही है, इससे मिलती है, ठीक है, क्लियर है। तो यार ये सारा एग्जाम्पल क्या हो गया, ये हो गया हमारा आर्टिफिशियल सिलेक्शन का एग्जाम्पल। अब let's proceed to natural selection. अब हम लोग जब नेचुरल सिलेक्शन के बारे में बात करते हैं तो नेचुरल सिलेक्शन क्या है? जब नेचर ने हमें, हमने ऑलरेडी बात कर चुकी हूं मैं इसके बारे में, डार्विन जी जब गैलापागोस आइलैंड पे ऐसे करके घूमने गए थे तो उन्होंने किसके बारे में बात करी थी? नेचुरल सिलेक्शन के बारे में बात करी थी। अब यार ये नेचुरल सिलेक्शन क्या है? नेचुरल सिलेक्शन की जब हम लोग बात करते हैं बच्चों, ये वो सिलेक्शन है जो नेचर कर रहा है, आप नहीं करा रहे हो। नेचर खुद क्या करता है? सिलेक्ट करता है। किसको सिलेक्ट करेगा? जो उस एनवायरनमेंट में क्या कर पाएगा, अपने आप को फिट कर लेगा, उसको क्या करता है? नेचर सिलेक्ट करता है। और नेचुरल सिलेक्शन की बात दो लोगों ने करी थी, एक थी आपके डार्विन जी, ठीक है, और थे आपके वैलेस जी। इन दोनों ने किसके बारे में बात करी यार? नेचुरल सिलेक्शन के बारे में बात करी थी। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, बस उसके एग्जाम्पल्स देखने हैं। अब एग्जाम्पल्स कैसे देखेंगे? पहला जो बच्चों हम लोग एग्जाम्पल जिसके बारे में पढ़ेंगे, दैट इज इंडस्ट्रियल मेलानाइजेशन।
अब इतना भारी ये जो टर्म दे दिया गया है, इसका मतलब क्या है, ठीक है। अब हुआ क्या था यार कि पहले, बहुत पहले जब इंडस्ट्रीज नहीं हुआ करती थी, यानी कि पोल्यूशन नहीं हुआ करता था, सिंपल बात है, है ना। तो जब पोल्यूशन नहीं था तो पेड़ों पे दो रंग की मॉथ प्रेजेंट थी, दो कलर्स की मॉथ प्रेजेंट थी, एक था थोड़ा डार्क कलर और एक था आपका वाइट कलर, ठीक है। अब ये किस पे प्रेजेंट रहा करती थी, बार्क ऑफ ट्री पे, ठीक है। तो ऐसा देखा गया कि जब इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं हुई थी, यानी कि बिफोर इंडस्ट्रियलाइजेशन वाइट कलर वाली जो मॉथ थी यार, उनका जो नंबर था वो बहुत ज्यादा था, और वहीं पर जो आपकी डार्क कलर वाली मॉथ थी उनका नंबर था कम। बट धीरे धीरे जैसे जैसे इंडस्ट्रियलाइजेशन होती गई होती गई तो क्या होता गया, डार्क कलर्ड मॉथ्स का नंबर क्या होता गया यार, ज्यादा होता गया, और वाइट कलर वाली मॉथ्स का कम होता गया। अब ऐसा क्यों हो रहा था? ऐसा इसलिए हुआ, सोचो जब इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं थी, है ना, जब बिल्कुल पॉल्यूशन फ्री एनवायरनमेंट चल रहा था हमारा, है ना, तो तब क्या हो रहा था, मान लो ये क्या है, बार्क ऑफ ट्री है, ठीक है, और यहां पर बैठी है आपकी वाइट कलर वाली मॉथ, ठीक है, और यहां आपकी डार्क कलर वाली मॉथ बैठी हुई है, ठीक है। अब हो क्या रहा है, मान लो ये जो बार्क ऑफ ट्री है, इस बार्क ऑफ ट्री पे क्योंकि पोल्यूशन नहीं था, अगर पोल्यूशन नहीं था वहां पर क्या प्रेजेंट थे, यहां पर प्रेजेंट थे यार लाइकन्स प्रेजेंट थे। यहां पर कौन प्रेजेंट था, व्हाइट कलर्ड लाइकन्स इस पूरे बार्क पे प्रेजेंट थे। अब लाइकन्स की ही बात क्यों कर रहे हैं, क्या प्रेजेंट थे, लाइकन्स प्रेजेंट थे। क्यों बात कर रहे हैं, क्योंकि लाइकन्स क्या है, पॉल्यूशन इंडिकेटर है। जहां पॉल्यूशन होगा वहां लाइकन्स नहीं मिलेंगे, पॉल्यूशन फ्री एनवायरनमेंट में ही लाइकन्स मिलेंगे। तो तब पॉल्यूशन नहीं था तो यहां पर बार्क ऑफ ट्री क्या था, व्हाइट कलर के लाइकन से पूरा ढका हुआ था, ठीक है। और आपके बार्क का कलर भी इतना ज्यादा काला नहीं हुआ, इतना ज्यादा डार्क नहीं हुआ करता था, थोड़ा लाइट कलर हुआ करता था। अब होता क्या था, इस वाइट कलर लाइकन के वजह से, इस वाइट कलर लाइकन के वजह से ये जो वाइट वाले मॉथ थे यार बच जाते थे, है ना, क्योंकि आपको पता है एक पूरी क्या चल रही है, साइकिल चल रही है, ये इसको खाएगा, ये इसको खाएगा, ये इसको खाएगा। तो ये जो मॉथ के जो प्रिडेटर्स थे कौन थी, चिड़िया। तो चिड़िया आके वाइट को, वाइट ढूंढ ही नहीं पाती थी क्योंकि वो छुप जाता था, अपने आप को क्या कर लेता था, कैमोफ्लेज कर लेता था, बचा लेता था, छुपा लेता था, इस लाइकेंस के अंदर तो नहीं मिलता था। वहीं पर ये बेचारा डार्क कलर वाला मॉथ, है ना, बेचारा डार्क कलर वाला मॉथ इसके साथ हो रहा था यार बुरा, क्या बुरा हो रहा था, ये जो डार्क कलर वाला मॉथ था ये दिख जा रहा था, है ना, व्हाइट कलर में छुप ही नहीं पा रहा, कहाँ छुपे कहाँ छुपे, नहीं छुप पा रहा था, जिसके वजह से क्या हुआ, बिफोर इंडस्ट्रियलाइजेशन क्या होता था, वाइट कलर वाले मॉथ की नंबरिंग ज्यादा थी और वहीं पर जो आपका डार्क कलर वाला मॉथ था उसका नंबर था कम। ठीक है, अब क्या हुआ, अब आगे इंडस्ट्रियलाइजेशन, सारा का सारा काम उल्टा कर दिया, है ना, कर्मा। <laughs> तो कर्मा तो कुछ नहीं है यार इसमें, बट क्या हुआ आफ्टर इंडस्ट्रियलाइजेशन, क्योंकि पोल्यूशन आया, पोल्यूशन आया तो लाइकेंस नहीं उगेंगे वहां पर। अब जब लाइकेंस नहीं ग्रो करेंगे तो ये व्हाइट कलर वाला मॉथ कैसे छुपेगा। साथ ही साथ जो बार्क ऑफ ट्री थी उसका कलर भी क्या होता जा रहा था, डार्क होता जा रहा था। तो अब क्या हो रहा था यार, ये जो डार्क कलर्ड वाला मॉथ था इसका नंबर बढ़ रहा था, क्योंकि अब ये प्रेडेटर को नहीं दिख रहा था। अब ये किस, अब प्रेडेटर को कौन दिख रहा था, व्हाइट कलर वाले मॉथ्स। तो क्या हुआ after industrialisation, after melanization, melanization के बाद क्या होता है बच्चों, जो व्हाइट कलर की मॉथ थी उसका नंबर हो गया कम और डार्क कलर के मॉथ का नंबर हो गया ज्यादा। ठीक है, क्लियर है बच्चों, क्लियर है ना? ओके, अब ये हमने क्या कर लिया, हमने बात करी एक एग्जाम्पल की। ठीक है, अब इसमें ना एक चीज जो आपको याद रखनी है वो ये थी कि जब इनका ना नंबर सिर्फ कम हो रहा था, वाइट का नंबर कम हो रहा था, एक्सटिंक्ट नहीं हो रहा था, कोई भी वेरिएंट एक्सटिंक्ट नहीं हो रहा था। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल अगर हम लोग देखें, नेक्स्ट एग्जाम्पल है बच्चों आपका ड्रग्स या एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस। ठीक है, ड्रग्स और एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस। अब यार आपने ना देखा होगा, है ना, आप ना एक मान लो मच्छरों के लिए ऑल आउट लेके आते हैं हम लोग, है ना। अब कुछ दिन तो पहले के कुछ दिन ना वो ऑल आउट जो है बड़ा अच्छा असर दिखाती है, है ना, मच्छर मार रही है, बढ़िया काम चल रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है। और मच्छरों से याद आया डेंगू फैल रहा है तो बच के रहो, मच्छर को पैदा ही नहीं होने देना, ब्रीडिंग नहीं करवानी है ना, पानी रखना ही नहीं है कहीं जो ब्रीड हो। तो अब यार क्या हुआ देखो, जब ऑल आउट लाए, ठीक है, ऑल आउट आई, आपने लगाई, मच्छर मर रहे थे। फिर कुछ टाइम बाद यार उस ऑल आउट का ना असर कम होते गया। अब वो असर क्यों कम होता गया? क्योंकि अब उन मच्छरों को पता चल गया कि मुझे, अगर मैं मच्छर हूं तो मुझे इसी एनवायरनमेंट में रहना है। अब अगर सरवाइव करना है तो इस एनवायरनमेंट को अडाप्ट करना पड़ेगा।
अडैप्ट कैसे होगा? जब वो अपने जेनेटिकल कॉम्बिनेशन में कुछ चेंजेस लाके उस एंटीबायोटिक के, उस ड्रग के लिए रेजिस्टेंस क्रिएट कर लेंगे, है ना, और फिर बोलेंगे अब लाओ ऑल आउट, अब नहीं मरेंगे, है ना। यही तो होता है कि मान लो एक मीडियम है जहां पर है एंटीबायोटिक आपने डाल रखी है, मान लो एम्पिसिलिन डाल रखी है, ठीक है, वहां पर आपने क्या डाल दिया, एक माइक्रोब डाल दिया। उस माइक्रोब में बहुत सारे माइक्रोब डाल दिए, उस माइक्रोब में क्या हुआ, पहले तो मर रहे थे, है ना, नहीं झेल पा रहे थे, धीरे धीरे उन्होंने क्या करा, अपने अंदर जेनेटिक चेंजेस करी, अपने जेनेटिक कॉम्पोजिशन में चेंजेस करे, आलतू जलालतू ऐसे करके बहुत सारे चेंजेस करे, जिसके वजह से क्या हुआ यार, जिसके वजह से अब वो क्या बन गए, वो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस बन गए, उनको अब एम्पिसिलिन को रेजिस्ट कर पा रहे थे। अगर रेजिस्ट कर पाएंगे तो एम्पिसिलिन में ग्रो भी कर पाएंगे, अपना नंबर भी इंक्रीज कर पाएंगे। सेम चीज क्या हुई, इन्हीं के साथ एंटीबायोटिक और ड्रग रेजिस्टेंस का एग्जाम्पल भी यही शो करता है कि चेंजेस आए, उन चेंजेस के वजह से क्या हुआ, उन सारे ऑर्गेनिजम्स में क्या हुई यार, Evolution हुआ, कुछ ना कुछ इवॉल्व हुआ था। ठीक है, ठीक है, क्लियर है। नाउ थर्ड एग्जाम्पल जो हमारा आ जाता है, सेम, अ, इसी से रिलेटेड एग्जाम्पल है थोड़ा सा, तो ये क्या है, हर्बिसाइड रेजिस्टेंट, हर्बिसाइड रेजिस्टेंस। अब बच्चों जब हम लोग हर्बिसाइड रेजिस्टेंस की बात करते हैं, सबसे पहले हर्बिसाइड होता क्या है, हर्बिसाइड वो है जो आपके, अ, अनवांटेड प्लांट्स को मारने के लिए यूज किया जाता है, है ना, खत्म करने के लिए। वीड्स उग जाती है, वीडीसाइड्स और हर्बिसाइड्स यूज करे जाते हैं, करेक्ट है, अनवांटेड प्लांट्स को हटाने के लिए यूज किया जाता है। अब बहुत दिन हो गए थे, है ना, मतलब वीड्स अपना बढ़िया उग रहे थे बहुत, और उसके बाद अचानक से किसी ने बता दिया कि हर्बिसाइड यूज कर। अब उस फार्मर ने क्या किया, हर्बिसाइड और वीडीसाइड यूज करना शुरू कर दिया। अब वीड्स देखे जा रहे हैं, देखे जा रहे हैं, यार बहुत दिन हो गए, बहुत हो गया, अब नहीं सहेंगे, अब नहीं मरेंगे, है ना, क्योंकि हर्बिसाइड और वीडीसाइड क्या कर रहे थे, मार रहे थे। तो वीडीसाइड और हर्बिसाइड ने अपने आप को क्या करा, अपने आप को इस हर्बिसाइड रेजिस्टेंस के अगेंस्ट लड़ने के लिए तैयार करा। कैसे, अपने अंदर चेंजेस लाए, अपने अंदर जब चेंजेस आए तो अब वो हर्बिसाइड रेजिस्टेंस बन चुके थे, जिसके वजह से अब वो उस हर्बिसाइड के अगेंस्ट या उसकी प्रेजेंस में भी क्या कर पा रहे थे, ग्रो कर पा रहे थे। ठीक है बच्चों, क्लियर है, क्लियर है। अब इन सब चीजों के वजह से क्या आ रहा था यार, इन सब चीजों के वजह से आ रही थी चेंजेस, इन सब चीजों के वजह से आ रहा था अलग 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 तरह के क्या बन रहे थे, नए नए स्पीशीज, नए नए वेरिएंट्स, एक ही स्पीशीज में अलग अलग वेरिएंट्स की फॉर्मेशन हो रही थी। और अगर आपने इन सबको देखा हो, इन तीनों एग्जाम्पल को जो मैंने बताया है, तो इसमें ना एक सिमिलैरिटी है तीनों में। ये तीनों चीज कैसे हुई है, बाय चांस हुई है। बाय चांस कैसे यार, मान लो पॉल-, ये पोल्यूशन कभी आता ही ना, का पोल्यूशन कभी होता ही ना, तो ये चेंज होता? नहीं होता। हम लोग एंटीबायोटिक्स ड्रग्स का इस्तेमाल करते ही ना, तो इसके इन माइक्रोब्स के जेनेटिक कंस्टिट्यूशन में कुछ चेंज होता? नहीं होता। हर्बिसाइड रेजिस्टेंस यूज नहीं करते, हर्बिसाइड्स यूज नहीं करते, तो वो जो प्लांट्स है, हर्ब्स हैं, वीड्स है, क्या वो आपको हर्बिसाइड रेजिस्टेंस शो कर पाते? नहीं कर पाते। तो ये सब क्या था? ये सब बाय चांस हुआ और उन बाय चांस वाली कंडीशन पे जिसने सरवाइव कर लिया वो रह गया। फॉर एग्जाम्पल, आपकी क्लास में आज टीचर आई है, उन्होंने बोला आज होगा सरप्राइज टेस्ट। अब जिस बच्चे ने पढ़ रखा होगा, जो रेगुलर पढ़ रहा होगा, वो तो टेस्ट दे देगा, उसके नंबर भी आ जाएंगे। फंसेगा कौन? जिसने पढ़ा नहीं है, है ना। जो नहीं पढ़ेगा वो उस टेस्ट में सरवाइव नहीं कर पाएगा। सिंपल है, क्लियर है बच्चों? चलो, तो यहां पर बच्चों हमारा क्या खत्म होता है? यहां पर हमारा खत्म होता है आर्टिफिशियल सिलेक्शन और नेचुरल सिलेक्शन। अब आ जाते हैं हम लोग अडेप्टिव रेडिएशन पे। किस पे? अडैप्टिव रेडिएशन, ठीक है। अब यार देखो हो क्या गया है, पहले तो ये अडैप्टिव रेडिएशन है क्या चीज, है क्या बवाल। अडैप्टिव रेडिएशन हम लोग बोलते हैं बच्चों जब मतलब एक कोई पर्टिकुलर स्पीशीज थी, एक जगह पे उस स्पीशीज से अलग-अलग क्या हुए, अलग-अलग तरह की नए वेरिएश-, वेरिएंट्स, अ, प्रोड्यूस होने लगे, इवॉल्व होने लगे। क्यों? क्योंकि हर एक की फूड हैबिट क्या थी, अलग थी, ठीक है। हर एक की फूड हैबिट अलग थी, जिसके वजह से क्या हो गया, एक स्पीशीज ने चेंजेस करना शुरू किया, थोड़े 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 चेंजेस शुरू हुए, जिसके वजह से क्या हो गया, अडैप्टिव रेडिएशन हो गया। एक ही जगह पे सेम स्पीशीज के अलग अलग वेरिएशन आपको दिखने लग गए। तो अगर हम लोग इसको डिफाइन करें तो ये क्या है, ये है बच्चों the it is the process of evolution of different species in a given geographical area. अरे यार कलर चेंज करना भूल गई, फिर बोलोगे नोट सुंदर नहीं बना रहे। It is the process of evolution of different species, different species in a given geographical area, in a given geographical area And sharing and starting for a post, क्या कहते हैं उसको, एक ही ज्योग्राफिकल एरिया पे बेसिकली क्या हुआ, एक ही ज्योग्राफिकल एरिया से एक, मतलब कोई एक बर्ड थी मान लो, है ना, कोई एक बर्ड थी, अब यही एक आइलैंड है जहां पर वो रह रही है, ठीक है, लेकिन अब देखो यार इस जैसी बहुत सारी होंगी, है ना, लेकिन फूड का अमाउंट तो इतना ही है। अब जब यार फूड का अमाउंट इतना ही है तो सबको सरवाइव करने के लिए अपने आप को अलग-अलग जगह क्या करना पड़ा, अडाप्ट करना पड़ा, ठीक है। ये मान लो यहाँ चली गई, ये यहाँ चली गई, ये यहाँ चली गई, यहाँ, ये यहाँ, ये यहाँ, ये यहाँ। अब मान लो इस एरिया में कुछ अलग तरह का फूड था, इस एरिया में अलग, इस एरिया में अलग, इस एरिया में अलग और इस एरिया में अलग। अब फूड अलग था तो उनको अपने आप को भी तो उस फूड के साथ क्या करना था यार, उनको अपने आप भी को भी उस फूड के साथ आ, क्या करना था, अडाप्ट करना था, उस फूड को खाने की आदत लगानी थी। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल आप हॉस्टल जाते हो, पीजी जाते हो, तो यूजुअली हॉस्टल और पीजी का खाना कैसा होता है यार, खराब होता है, गंदा होता है ना, अच्छा नहीं लगता, घर के खाने से जैसा कुछ नहीं लगता, अच्छा कुछ नहीं है ना। तो आप क्या करते हो, आपको रहना है वहां पर एक दो साल, तो आप क्या करोगे, या तो पैसा है तो पैसा खर्च करोगे बहुत ज़्यादा, और अगर पैसा नहीं है और अगर मान लो थोड़े समझदार हो तो आप उस पीजी के खाने को अडाप्ट करने की कोशिश करते हो। तो इन चिड़ियों ने भी क्या किया, इस पीजी के खाने को अडाप्ट करने की कोशिश करी, ठीक है, ठीक है। अब हाँ, in a given geographical area starting from a point, starting from a point and radiating, radiating to other areas, इसको हम लोग बोलते हैं किस क्या, अडाप्टिव रेडिएशन। फॉर एग्जाम्पल अब इन चिड़ियों की ही बात करते हैं हम लोग अच्छे से। अब जब हम लोग इसके एग्जाम्पल्स की बात करते हैं यार, तो सबसे पहले आता है एग्जाम्पल डार्विन फिंचेस का। किसका आ रहा है? डार्विन। क्या बोल रहे हो, डार्विन अंकल यहाँ भी आ गए? डार्विन अंकल पीछा नहीं छोड़ेंगे, याद रखना, डार्विन अंकल ने पीछा नहीं छोड़ना है। डार्विन अंकल ने बहुत कुछ बताया, तो अंकल जी से सीखो, ठीक है। अब ये जो यार डार्विन जी थे, ये जो डार्विन जी थे आपके, इन्होंने कहाँ घूमने गए थे? गैलापागोस आइलैंड पे घूमने गए थे, है ना। नेचुरलिस्ट थे, ये क्या कर रहे थे, फ्लोरा और फौना देखने गए थे। जब ये आइलैंड पे पहुंचे तो उन्होंने क्या देखा, उन्होंने देखी यार स्मॉल ब्लैक बर्ड्स। इन्होंने क्या देखी, स्मॉल ब्लैक बर्ड्स। और उन्होंने एक और चीज देखी कि इस स्मॉल ब्लैक बर्ड्स के बहुत अलग-अलग थोड़े क्या थे, उसी आइलैंड पे अलग-अलग वेरिएंट्स प्रेजेंट थे। इन्होंने क्या देखा, स्मॉल ब्लैक बर्ड देखी और इन्होंने देखा कि उसके क्या थे, अलग-अलग वेरिएंट्स प्रेजेंट थे, ठीक है। अब ये जो स्मॉल ब्लैक बर्ड्स थी, इसके अलग-अलग वेरिएंट्स आ, बनने का कारण क्या था? कारण था फूड हैबिट्स। फूड हैबिट्स जैसे कि फॉर एग्जाम्पल फूड के वजह से, है ना, जो अभी मैंने समझाया अभी यहाँ पर पीजी के खाने में अडाप्ट करना था ना खुद को, सेम इनको भी फूड हैबिट्स में खुद को अडाप्ट करने के लिए इनके अंदर अपने अंदर इन्होंने क्या लाई, चेंजेस लाए, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल किसी को कोई सीड ईटिंग बन गया, कोई इंसेक्ट ईटिंग बन गया, depend depending upon the food जो वहां पर प्रेजेंट था। क्लियर है? अब हुआ क्या, हमने अब ये कैसे पता चला उनकी ना, मतलब ये जो बर्ड्स थी जो डार्विन जी देख रहे थे, इन डार्विन फिंचेस इनको बाद में बोला गया, बट इन बर्ड्स की बीक्स में क्या था, थोड़ा थोड़ा डिफरेंस था, किसी की मोटी थी, किसी की पतली थी, किसी की लंबी थी। अब ये जो बीक्स में जो चेंजेस आए थे, ये चोंच में जो चेंजेस आए थे यार, ये किसके वजह से आए थे बच्चों? ये आए थे उन फूड ईटिंग हैबिट्स के वजह से, ठीक है। क्लियर है? क्लियर है बच्चों? ठीक है। तो यहां पर क्या था, डार्विन जी को दिखी ब्लैक स्मॉल बर्ड्स और इनको क्या दिखा, इनके दिखे वेरिएंट्स। अब बच्चों ये जो वेरिएंट्स थे, ये जो वेरिएंट्स थे बच्चों, इन्होंने क्या किया, इनको दिखा कि इन वेरिएंट्स बनने का कारण क्या था, कारण था फूड ईटिंग हैबिट्स, ठीक है, फूड ईटिंग हैबिट्स। और चेंजेस कहाँ दिखे, मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस की अगर हम लोग बात करते हैं तो बीक क्या थी, बीक वॉज डिफरेंट, बीक की शेप क्या थी, डिफरेंट थी। क्यों डिफरेंट थी? क्योंकि फूड हैबिट्स क्या थे, डिफरेंट थे। क्लियर है? क्लियर है। फॉर एग्जाम्पल कुछ क्या मैंने जैसे बताया, कुछ क्या बनी, सीड ईटिंग बनी, कुछ क्या बनी, कैक्टस ईटिंग बनी, कुछ आपके माइक्रोब्स ईटिंग बनी, कुछ इंसेक्ट ईटिंग बन गई। तो डिपेंडिंग अपॉन दी एनवायरमेंट क्या करा, अपने आप को अडाप्ट करा, सेम जगह पे बस अपने आप को अडाप्ट कर लिया। फॉर एग्जाम्पल एक और एग्जाम्पल, पीजी के खाने से अच्छा एग्जाम्पल इंडिया है, है ना, इंडिया है। यहाँ पर लोगों की फूड हैबिट्स बहुत अलग अलग है, है ना। किसी को मतलब किसी एक जगह पे चावल बहुत खाए जाते हैं, किसी एक जगह पे रोटी बहुत खाई जाती है, किसी एक जगह पे कुछ खाया जाता है, किसी एक जगह पे कुछ खाया जाता है। तो फूड ईटिंग हैबिट्स क्या है, अलग है। अब मान लो, मान लो आप एक ऐसी जगह चले गए जहाँ पर लोग रोटियां ही बहुत कम खाते हैं और आपको क्या करना है, उधर सरवाइव करना है, है ना। पीजी में रह रहे हो और वहाँ पर आपको सरवाइव करना है और वहाँ पर क्या मिल रहा है, डेली चावल, डेली चावल, डेली चावल, डेली चावल मिल रहे हैं। तो कुछ टाइम में तो आपको अडाप्ट करना पड़ेगा ना खुद को, क्योंकि भूखे तो नहीं रह सकते, ये भी नहीं रह सकते थे भूखे। अब जब ये भूखे नहीं रह सकते थे इसलिए इन्होंने क्या करा, अपने आप को एनवायरनमेंट में अडाप्ट कर लिया। अब जब इन्होंने अपने आप को एनवायरनमेंट में अडाप्ट करा तो उस अडाप्टेशन के चक्कर में क्या हो गया, इनके अंदर चेंजेस आ गए। चेंजेस फूड ईटिंग हैबिट्स के वजह से आए और चेंजेस कहाँ आए, मॉर्फोलॉजिकली चेंजेस भी दिखे, ठीक है। फूड हैबिट्स भी अलग हुई और मॉर्फोलॉजिकली चेंजेस भी दिखे, ठीक है। नाउ सेकेंड एग्जाम्पल अगर हम लोग बात करते हैं, एक मिनट, अडेप्टिव रेडिएशन का अगर हम लोग सेकेंड एग्जाम्पल की बात करते हैं तो सेकेंड एग्जाम्पल है हमारा ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स, ठीक है। अब यार ये जो ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स थे ये क्या था, मतलब हमने क्या देखा ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स में कि कुछ ऑर्गेनिजम्स थे, है ना, मार्सुपियल कुछ ऑर्गेनिजम्स थे जो बहुत ज़्यादा नंबर पे बहुत ज़्यादा क्या हुए, अडेप्टिव रेडिएशन इनमें दिखा, ठीक है। अब अडेप्टिव रेडिएशन कैसे दिखा, फॉर एग्जांपल आपकी एनसीईआरटी में यार एक डायग्राम दी गई है जहां पर बीच में लिखा हुआ है क्या, ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल दिखा हुआ लिखा हुआ है और उनकी ना कैरेक्टरिस्टिक्स अलग ऐसे गोला बना हुआ है यहाँ पर, है ना, और यहाँ पर कुछ, यहाँ पर कुछ, यहाँ पर कुछ। अब अगर आप इनका बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स देखोगे ना, बेसिक कैरेक्टरिस्टिक वाला प्लान देखोगे ना, तो सारे ना एक जैसे दिख रहे हैं, थोड़ा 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 सिमिलैरिटी आपको हर किसी में मिल जाएगा। अब जब ये आपको हर किसी में मिल जाएगा, फॉर एग्जाम्पल एक हो गया यार आपका टाइगर कैट, यहां पर लिख देती हूँ ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स, ठीक है। एनसीईआरटी का वो वाले डायग्राम खोल लेना आप लोग, ठीक है। एक देखो ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स एक क्या था, ग्रुप ऑफ एनिमल्स थे। अब इनमें क्या हुआ, कंपटीशन हुआ, अब इनको सरवाइव करना है, सरवाइव करना है तो इनको या तो कंपटीशन को एलिमिनेट करना होगा या अपना दूसरा फूड ईटिंग हैबिट चुनना होगा। तो इन्होंने क्या करा, इन्होंने अलग अलग क्या हुआ, अलग अलग तरह के ये इवॉल्व हो गए। फॉर एग्जाम्पल आपका कंगारू हो गया, कोयला हो गया। अगर आप इनको देखोगे ना, इनका स्ट्रक्चर सेम है, इतना सिमिलर है कि आपको ये पता होगा, पता चल जाएगा देखते ही कि ये ना किसी एक ही कोई कॉमन एंसेस्टर रहा होगा जिससे ये सारे क्या हुए हैं, इवॉल्व होके बने हैं। इवॉल्व कैसे हुए, क्योंकि यार चेंजेस अलग हो गई, फूड हैबिट्स अलग हो गई। अब जब फूड हैबिट्स अलग हो गई बच्चों, तो जिसके वजह से ये नए नए वेरिएशन एक ही स्पीशीज के अलग अलग वेरिएंट्स हमें देखने को मिले, ठीक है। कि क्लियर है, क्लियर है।
सब कुछ क्या हो रहा था। और सबसे बड़ी बात पता ही चल गया होगा, वैसे तो ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल है तो हम लोग ऑस्ट्रेलिया की बात कर रहे हैं। कहाँ था इनका पहले, कहाँ मिला, क्योंकि हमने क्या बोला था, एक ज्योग्राफिकल एरिया से क्या हुआ, बहुत सारी चीजें, बहुत सारे वेरिएंट्स अराइज हुए। तो ये कहाँ दिखा, ये हमें ऑस्ट्रेलिया में दिखा, नाम में ही पता चल रहा है ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स, भूलना मत, ठीक है, ठीक है। अब थर्ड एग्जाम्पल क्या था बच्चों इसका, पहले तो ये हटा देते हैं। थर्ड एग्जाम्पल था इसका प्लेसेंटल मैमल्स। थर्ड एग्जाम्पल था प्लेसेंटल मैमल्स। अब प्लेसेंटल मैमल्स में भी क्या दिखा आपको, आ, क्या दिखा कि Evolution दिखाई दिया। Evolution कैसे दिखाई दिया? ये जो प्लेसेंटल मैमल्स थे कहीं ना कहीं किसके तरह दिख रहे थे, ये दिख रहे थे यार आपके ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल के मार्सुपियल्स की तरह, ठीक है। मतलब ये जब प्लेसेंटल मैमल्स क्या करे, ये जब अडेप्टिव रेडिएशन में थे, जब ये अपने आप को अलग-अलग जगह जाके अपने आप को अडेप्ट कर रहे थे, उस टाइम पे कोई ना कोई कंडीशन ऐसी आई जिसके वजह से क्या हुआ, दो अलग ऑर्गेनिज्म, एक ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल है और एक क्या है, प्लेसेंटल मैमल है, और इन दोनों को सेम कैरेक्टरिस्टिक्स अडाप्ट करने लगी, करनी पड़ी। अब जब दो अलग organism same characteristic same functioning की तरफ भाग रहे हैं तो क्या मतलब है बच्चों, मतलब ये है मेरे बच्चों कि वहां पर हो रही है कन्वर्जेंट Evolution, ठीक है। क्या हो रही है, कन्वर्जेंट Evolution हो रही है, ठीक है, क्लियर है, ठीक है। तो ये था बच्चों आपका क्या, प्लेसेंटल मैमल्स, जहां पर हम लोगों ने, और आपके इसमें, इसमें इस बार क्वेश्चन भी आया है नीट में कि, अ, वो जो चार्ट बनाया हुआ है जहां पर आपको क्या दे रखा है कि एक जो मोल है वो मार्सुपियल मोल, एक मार्सुपियल मोल है, एक मोल है, और दोनों क्या है, सिमिलैरिटी शो कर रहे हैं, ये सब उसमें दिखाई गई है। तो वो चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, उस चार्ट से ना डायरेक्ट डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन आ जाते हैं, मतलब वो चार्ट दे देंगे, सामने वाला आपको पहचानना होता है, मैच द फॉलोइंग का क्वेश्चन आ जाता है। क्लियर है बच्चों, ठीक है। तो ये हुआ बच्चों आपका अडेप्टिव रेडिएशन और उसके तीन एग्जाम्पल। तीनों एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है क्योंकि Evolution से दो क्वेश्चन आने हैं, एक दो क्वेश्चन आते हैं नीट के पेपर में, बोर्ड्स में भी, भी अच्छे खासा पेपर आता है। Adaptive radiation is important topic है ना, पाँच नंबर में एक्सप्लेन करने के लिए आ जाएगा, सिर्फ डार्विन फिंचेस के बारे में दो नंबर में आ जाएगा। तो आपको ये चीज करती करते रहना है, पढ़ना है, पढ़ना नहीं छोड़ना है। आज का लास्ट टॉपिक अब क्या है बच्चों, हम लोग शुरू कर रहे हैं बायोलॉजिकल Evolution. बायोलॉजिकल ठीक है। अब जब बायोलॉजिकल Evolution की बात करते हैं, यहाँ पर हमें दो थ्योरीज के बारे में बात करनी है। तो दो थ्योरीज किसकी है, एक लेमार्क की थ्योरी है और एक आपके डार्विन जी की थ्योरी है। जब हम लोग लेमार्क की थ्योरी आज हम लोग क्या करने वाले हैं, सबसे पहले पढ़ने वाले हैं लेमार्क जी की थ्योरी करने वाले हैं। तो लेमार्किज्म के बारे में बात करेंगे और इनकी थ्योरी का क्या नाम था, इनकी थ्योरी का नाम था theory of inheritance of acquired characters, theory of inheritance of acquired characters, या फिर क्या दूसरा नाम था, use and disuse of organs. अब इन्होंने ना बड़ी इंटरेस्टिंग सी स्टोरी बताई थी। इन्होंने बताया था कि जो जिराफ था, है ना, हाँ, जिसकी लंबे लंबी गर्दन होती है, जो जिराफ थे उनकी गर्दन पहले बहुत छोटी हुआ करती थी, ठीक है। अब जब वो छोटी थी यार गर्दन, तो ना वो नीचे वाले पेड़ पौधे तो चलो खा लेते थे, लेकिन ऊपर जो हाइट पे पेड़ पौधे थे वो नहीं खा रहे थे, ठीक है। अब जब वो हाइट वाले पौधे खाने के लिए जाते थे तो उनको क्या करना पड़ता था, उचकना पड़ता था, है ना, अपनी गर्दन ऊँची करनी पड़ती थी। तो उन्होंने बोला कि क्योंकि वो उधर पर अपने आप को एनवायरमेंटल कंडीशन के साथ अपने आप को अडाप्ट करने की कोशिश कर रहे थे, तो उनको अपनी गर्दन ऊँची करनी पड़ रही थी बार-बार, जिसके वजह से कुछ टाइम में, कुछ जनरेशन के बाद वो जो कैरेक्टर्स था वो क्या हो गया, उनकी बॉडी में, उनके जेनेटिक में इनहेरिट हो गया, जिसके वजह से धीरे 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 करके उनकी गर्दन क्या होती गई, लंबी होती गई, ताकि वो ऊपर वाली पत्तियाँ खा सके, ठीक है। ये उन्होंने बोला जिराफ के बारे में। अब इस थ्योरी को बोलते हुए इन्होंने क्या दिए, कुछ पोस्टुलेट्स दिए। पहला पोस्टुलेट था, उन्होंने बोला कि हमारी बॉडी के अंदर कुछ ऐसे इंटरनल फोर्सेस हैं जो क्या कर रहे हैं, जो उस जिस जिन फोर्सेस ने उन उस जिराफ की गर्दन को लंबा करने में हेल्प करा। तो क्या है, आ, उन्होंने क्या करा कि किसी ऑर्गन का साइज इंक्रीज करा, ऐसे इंटरनल फोर्सेस जिसने क्या करा, उन ऑर्गन्स का साइज इंक्रीज करा। दूसरा पोस्टुलेट क्या था, क्या था कि आ, जो ऑर्गन यूज हो रहा है, जो ऑर्गन यूज हो रहा है वो बाय द टाइम स्ट्रांग होता जाएगा, और जो ऑर्गन क्या हो रहा है, यूज नहीं हो रहा है, वो बाय द टाइम क्या होता जाएगा, वीक होता जाएगा, ठीक है।
ठीक है। अब तीसरा पोस्टुलेट, जितना जो ऑर्गन, अ, क्या होगा, अ, बनेगा, जितना जो ऑर्गन डेवलप होगा उसकी डेवलपमेंट पावर बिल्कुल किससे रिलेट करेगी, किसके लिए प्रोपोर्शनल रहेगी, उसकी यूज से, मतलब जितनी ज्यादा यूज उतना ज्यादा डेवलपमेंट हो रहा है। ठीक है। अब चौथा पोस्टुलेट जो उन्होंने दिया था वो ये दिया था कि जितने भी चेंजेस ऑर्गेनिज्म की बॉडी में होते हैं वो सारे वो अक्वायर कर लेता है। ठीक है, उन्होंने क्या बोला कि जितने भी चेंजेस एक ऑर्गेनिज्म की बॉडी में आते हैं वो अक्वायर कर लेता है, सेम फिर वो अपने आगे वाली जनरेशन में पास ऑन कर देता है। लेकिन यहाँ पर थी गड़बड़, एक साइंटिस्ट आए, उन्होंने लेमार्क की पूरी थ्योरी को, है ना, ये जिराफ वाला कंसेप्ट, ये चारों पोस्टुलेट्स को क्या बोला यार कि भैया ये तो गलत है। गलत कैसे है? उन्होंने ना यार ये ट्राई करा, है ना, ये ट्राई करा किसके साथ, माइस के साथ। बेचारा फंसता कौन है, माइस। सारे एक्सपेरिमेंट के लिए कौन फंस रहा है, माइस फंस रहा है। माइस के साथ क्या किया यार उन्होंने, आ, उन्होंने एक माइस लिया, उसकी पूंछ काट दी। ठीक है, फिर जब वो उस माइस ने रिप्रोड्यूस कराया तो फिर उसने फिर पूंछ काट दी, फिर पूंछ काट दी। उसने माइस की बहुत सारी जनरेशन की पूंछ काट दी, एक छोटी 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 टेल रही, शॉर्टर टेल प्रेजेंट रही। अब होना क्या चाहिए था कि अगर इतनी सारी जनरेशन्स तक उसने उस माइस की, उस चूहे की यार पूंछ काटी, तो यानी कि अगले जनरेशन वाला जो आना था माइस, उसके पास तो पूंछ होनी नहीं चाहिए थी या शॉर्ट टेल होनी चाहिए थी, बट उसके पास तो टेल थी। तो इससे क्या पता चला कि अगर ऑर्गन का यूज नहीं हो रहा है या डिसयूज नहीं हो रहा है, वो ऐसा नहीं है वो ऑर्गन बॉडी से ही हट जाएगा या वो आपकी अक्वायर्ड कैरेक्टर्स में आ जाएगा, ऐसा नहीं होता है। ठीक है, सिंपल सी चीज ये है कि डार्विन, ये लेमार्क जी ने क्या बताया था, लेमार्क जी ने बताया था कि गर्दन यूज करनी थी तो धीरे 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 गर्दन बढ़ती गई। अब जब गर्दन बढ़ती गई यार तो क्या होता गया, तो प्रॉब्लम क्रिएट हो गई। कैसे प्रॉब्लम क्रिएट हो गई, क्योंकि लेमार्क जी को लगा कि ये जो गर्दन बड़ी है उस वो कैरेक्टर किस वजह से आए हैं, क्योंकि वो उसके जेनेटिक कंस्टिट्यूशन में इनहेरिट हो गए, बट इनहेरिट नहीं हुए थे क्योंकि फिर दूसरे साइंटिस्ट आए। दूसरे साइंटिस्ट कौन थे, वीसमैन। इन्होंने क्या बताया, इन्होंने बताया कि ऐसा नहीं हो रहा है। उन्होंने उस बेचारे माइस की कितनी जनरेशन की पूंछें काट दी, लेकिन फिर भी एक भी माइस शॉर्ट टेल के साथ पैदा नहीं हुआ, शॉर्ट टेल के साथ प्रोड्यूस नहीं हुआ, जिसके वजह से लेमार्क जी की ये जो थ्योरी थी इसको क्या करा गया, डिस्कार्ड कर दिया गया। ठीक है, ठीक है, क्लियर है। लेमार्क की थ्योरी आपको क्लियर है। इसके अलावा यार फिर अब हम हम लोग जो कल नेक्स्ट क्लास में करने वाले हैं दैट विल बी आपकी डार्विन की थ्योरी हम लोग करेंगे, ठीक है। और इसके अलावा हम लोग फिर आगे कुछ और थ्योरीज के बारे में बात करेंगे, ठीक है, क्लियर है। तो बच्चों आज की क्लास के लिए इतना ही। प्लीज़ ये तीनों टॉपिक दैट इज आपका चारों natural selection, artificial selection, adaptive radiation और उसके एग्जाम्पल और लेमार्क की थ्योरी इज इंपॉर्टेंट, तो प्लीज़ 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 पढ़ लो, ठीक है। बोर्ड्स आने वाले हैं जल्दी से, अब हमारा जूलॉजी का सिलेबस तो कंप्लीट होने वाला है क्योंकि evolution के पास सिर्फ दो चैप्टर हैं, दैट इज बायोटेक्नोलॉजी है ना। बायोटेक्नोलॉजी का वन शॉट ऑलरेडी अवेलेबल है, वो भी आप जाके देख सकते हो, ठीक है बच्चों। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बाय बच्चों।
Check, check it.